फूल। चमेली। ये है चमेली का फूल। ये सुगंधित फूल है। गेंदा। ये गेंदे का फूल है। इसकी मालाएँ त्योहार पर घर में लगाई जाती हैं। गुलाब। ये गुलाब का फूल है। गुलाब अनेक रंगों के होते हैं। ये सुगंधित फूल है। कमल। ये कमल का फूल है। ये हमारा राष्ट्रीय फूल है। कमलिनी। ये कमलिनी है। ये तालाब में उगते हैं। सूरजमुखी। ये सूरजमुखी है। ये सुंदर पीले रंग का होता है। ये हमेशा सूरज की दिशा में अपना मुंह करता है। इसका तेल खाना पकाने के काम आता है। ऑर्किड। ये ऑर्किड है। ये नम पर्वतीय क्षेत्र में उगती है। इसके अनेक प्रकार तथा रंग होते हैं। अबोली। ये है अबोली का फूल। इसकी मालाएं औरतें अपने बालों में लगाती हैं, जिन्हें गजरा कहते हैं। नीलकमल। ये नीलकमल है। ये सुंदर फूल पानी में उगते हैं। गुल अब्बास। ये गुल अब्बास का फूल है। सफ़ेद रंग के ये फूल कई बगीचों में पाए जाते हैं। ये मूल है। मूलों की सहायता से पौधा ज़मीन से पानी खींचता है। ज़मीन पर अचल खड़े रहने के लिए मूल सहायकारी होते हैं। ये डंठल है। पौधे के सभी अंगों को ये सहारा देता है। डंठल के माध्यम से पानी और पोषक द्रव पौधों के अन्य हिस्से में पहुंचता है। ये पत्ता है। हरे पत्तों की सहायता से पौधा अपना अन्न तैयार करता है। पत्तों के द्वारा पौधा हवा में ऑक्सीजन छोड़ता है, जो हमारे श्वसन के लिए काम आता है। ये कली है। कली फूल कर फूल बनती है। ये फूल है। फूल बढ़कर फल बनते हैं। ये बीज हैं। बीजों से नए पौधे उगते हैं।
ये है चाय का पौधा। इससे हमें चाय के पत्ते मिलते हैं। ये लता है। इसे बढ़ने के लिए सहारा ज़रूरी होता है। इसका डंठल पतला होता है। ये पटसन का पौधा है। बोरे बुनने के लिए इससे धागे मिलते हैं। ये है कॉफ़ी का पौधा। इससे हमें कॉफ़ी के बीज मिलते हैं। ये मिर्च का पौधा है। इससे हमें मिलती है लाल और हरी मिर्च। ये गन्ने का पौधा है। गन्ने का रस मीठा होता है। गन्ने से गुड़ और शक्कर बनती है। ये मकई का पौधा है। मकई हम खाते हैं। ये मूंगफली का पौधा है। इससे हमें मूंगफली मिलती है। ये है राजमा का पौधा। राजमा में भरपूर पोषक द्रव होते हैं। ये नागफनी है। नागफनी रेगिस्तान में उगती है। ये गेहूँ का पौधा है। गेहूँ से रोटी बनती है। ये चावल के पौधे हैं। इससे हमें चावल मिलते हैं। ये काली मिर्च का पौधा है। इस पौधे पर काली मिर्च के गुच्छे होते हैं। ये है चने का पौधा। इससे हमें चने मिलते हैं। ये है रुई का पौधा। रुई के धागों से सूती कपड़े बनते हैं। ये आम का पेड़ है। आम बहुत मीठे और रसीले होते हैं। आम को फलों का राजा भी कहते हैं। ये नारियल का पेड़ है। इस पेड़ को कल्पवृक्ष कहते हैं। ये ताड़ का पेड़ है। इससे हमें ताड़ गोले मिलते हैं। इसका रस बहुत मधुर होता है। ये खजूर का पेड़ है। इससे हमें खजूर मिलता है। ये बरगद का पेड़ है। जब इसकी डालियाँ ज़मीन तक जाती हैं तो उनसे और एक पेड़ बन जाता है और इनका विस्तार बहुत बड़ा होता है। ये पपीते का पेड़ है। पपीता आरोग्यदायी फल है। ये बो वृक्ष है। ये है नीम का पेड़। इसके बीजों से तेल निकालते हैं। ये कटहल का पेड़ है। कटहल मीठा होता है, पर इसकी खाल कांटों वाली होती है। ये नारंगी का पेड़ है। नारंगी के फलों में क जीवन सत्व भरपूर मात्रा में होता है। ये बबूल का पेड़ है। इसे लंबे लंबे कांटे होते हैं।
ये है सेब का पेड़। ये ठंडे प्रदेश में उगता है। ये अमरूद का पेड़ है। अमरूद बच्चों का पसंदीदा फल है। ये नींबू का पेड़ है। इससे हमें खट्टे खट्टे नींबू मिलते हैं। ये सागौन का पेड़ है। इसकी लकड़ी से घर का सामान बनता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलना।